कि भारत से हरी मिर्च का बाहर कैसे export होता है। हरी मिर्च एक महत्वपूर्ण फसल है जो भारत में कई जगह उगाई जाती है। इसकी डिमांड भी देश के बाहर है, इसलिए export काफ़ी महत्वपूर्ण है। सबसे पहले हरी मिर्च को उगाने के लिए हमें ध्यान देना पड़ता है कि किस प्रकार की मिट्टी और जलवायु इसके लिए अनुकूल है। भारत में कई जगह जैसे आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात और राजस्थान में हरी मिर्च की खेती होती है। हरी मिर्च को उगाने के बाद उसकी पैकिंग काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। इसमें ध्यान देना पड़ता है कि मिर्च ताज़ा और सुरक्षित रहे। इसके लिए हम क्वालिटी पैकेजिंग का इस्तेमाल करते हैं ताकि मिर्च को किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो। export के लिए हमें सारे लीगल फॉर्मेलिटीज़ को पूरी तरह से पूरा करना होता है। इंपोर्ट export के नियम और कानूनों का पालन करना ज़रूरी है। साथ ही हमें क्वालिटी स्टैंडर्ड्स का भी ध्यान रखना होता है ताकि हमारे कस्टमर्स को बेहतर क्वालिटी की मिर्च मिले। हरी मिर्च को export करने के लिए हमें सही ट्रांसपोर्टेशन का चयन करना होता है। इसमें ध्यान देना पड़ता है कि मिर्च ताज़ा और सुरक्षित रहे। एयर कार्गो, सी राउट या फिर रोड ट्रांसपोर्टेशन, इनमें से सही विकल्प का चयन करना ज़रूरी है। इस प्रक्रिया में हमें भी ये देखना होता है कि मिर्च का पैकेजिंग सही तरह से किया गया है और उसकी क्वालिटी मेंटेन की गई है। इसके अलावा हमें export डॉक्यूमेंटेशन का भी ध्यान रखना होता है ताकि कोई भी समस्या ना आए। तो ये थी हरी मिर्च को भारत से export करने की प्रक्रिया। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। धन्यवाद।